Hello friends, welcome to my channel my baby care और मैं हूं आपके साथ अर्चना। हर पेरेंट्स ये चाहते हैं कि उनका बच्चा जो है हेल्दी हो, बेबी को कोई प्रॉब्लम ना हो, कोई बीमारी ना हो, बेबी का इम्यून सिस्टम काफ़ी अच्छा हो। इसके लिए पेरेंट्स जो है बच्चों को अलग अलग चीज़ें खाने के लिए देते हैं जिससे कि बच्चे की हेल्थ अच्छी बने। तो देखिए, उन्हीं सब चीज़ों में से एक चीज़ आती है ड्राई फ्रूट्स या सूखे मेवे। तो सूखे मेवे या ड्राई फ्रूट्स आपको बच्चों को देना चाहिए कि नहीं, क्या वो सही है या नहीं है, अगर देना चाहिए तो कब से देना चाहिए, किस तरीके से देना चाहिए और साथ ही कि क्या आपको ड्राई फ्रूट्स देते हुए किन चीज़ों का ध्यान रखना चाहिए, ये सारी चीज़ें आज इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं। तो इस वीडियो को आप एंड तक ज़रूर देखिएगा।
फ्रेंड्स, आगे बढ़ने से पहले अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को और बेल आइकन को दबाना बिल्कुल मत भूलिएगा ताकि हमारी आगे आने वाली वीडियोस मिस ना हो।
तो देखिए फ्रेंड्स, सबसे पहली चीज़ कि बच्चों को ड्राई फ्रूट्स जो हैं आपको छः महीने से पहले तो बिल्कुल भी नहीं देने चाहिए। और साथ ही साथ अगर बच्चे को आपको ड्राई फ्रूट देना स्टार्ट करना है तो आठ से नौ महीने की जो उम्र होती है वो एज जो है बच्चों के लिए सुरक्षित है, जिस एज में आपको बच्चों को खाने के लिए आप ड्राई फ्रूट पाउडर दे सकते हैं खाने की चीज़ों में मिला के, क्योंकि उससे पहले अगर आप उसको देंगे तो बच्चे के लिए पचाना जो है काफ़ी मुश्किल होता है। इससे आठ नौ महीने का आपका बच्चा हो जाए तब आप बच्चों को पाउडर खाने के लिए दे सकते हैं। पर हाँ, ऐसा ना हो कि आप ड्राई फ्रूट जो है सीधा ही बच्चों को खाने के लिए दे दें कि आप थोड़ा छोटा पीस काट के दे दें, पर वो एक बच्चा एक साल से पहले तो बिल्कुल भी नहीं निकल पाएगा। तो ये गलती आप बिल्कुल मत कीजिए। अगर आप पाउडर की फॉर्म में बच्चे को आठ नौ महीने की उम्र में देंगे तो वो बच्चों के लिए सुरक्षित है। तो कभी-कभी बच्चों में क्या होता है कि आयरन की कमी हो जाती है उनकी बॉडी में, उनके शरीर में, जिससे कि अनीमिया होने का खतरा होता है। तो अगर आपके बच्चे के बॉडी में या शरीर में जो है अनीमिया की है या फिर आयरन की कमी है, तो उस केस में अगर आप बच्चे को ड्राई फ्रूट्स खाने के लिए देंगे तो उस कमी को पूरा कर देगा। और अगर ऐसा नहीं भी है तो भी आप अगर बच्चे को अगर ड्राई फ्रूट्स देते रहेंगे तो बच्चे को जो आयरन की कमी होने का जो चांस है वो बिल्कुल भी नहीं होगा। नेक्स्ट देखिए, ये एनर्जी का बहुत अच्छा सोर्स होता है। आपने देखा ही होगा कि बच्चे दिन भर कहीं ना कहीं भाग दौड़ करते रहते हैं, खेलते कूदते हैं, तो इसमें उनकी काफ़ी एनर्जी जो है वेस्ट हो जाती है और बच्चे खेलते कूदते ही अच्छे लगते हैं। कई बार कई लोग ऐसा बोलते हैं कि उनका बच्चा बिल्कुल भी एक्टिव नहीं रहता और बहुत ज़्यादा मतलब सुस्त रहता है। तो देखिए, इस केस में भी अगर आप बच्चे को ड्राई फ्रूट्स खाने के लिए देंगे या ड्राई फ्रूट्स पाउडर देंगे तो इससे बच्चे के शरीर में एक अच्छी एनर्जी आती है, एक अच्छा सोर्स होता है एनर्जी का। तो बच्चा आपका जो है अच्छे से खेल पाएगा, दौड़ पाएगा, अच्छे से चुस्त रहेगा, एकदम सुस्त नहीं रहेगा बच्चा। तो आप बच्चे को अगर काजू,बादाम, अखरोट, पिस्ता या फिर किशमिश खाने के लिए देंगे तो ये सब चीज़ें जो हैं बच्चे के लिए एनर्जी का काफ़ी अच्छा सोर्स होती हैं। और आपका बच्चा छोटा है तो आप बच्चे को ड्राई फ्रूट्स पाउडर भी खाने के लिए दे सकते हैं।
नेक्स्ट देखिए, कभी कभी बच्चों को आपने देखा होगा कॉन्स्टिपेशन या कब्ज़ की प्रॉब्लम हो जाती है और ड्राई फ्रूट्स में जो है काफ़ी अच्छी मात्रा में फ़ाइबर होता है और हम जानते हैं कि जिन भी चीज़ों में फ़ाइबर अच्छा होता है वो सब चीज़ें कब्ज़ या कॉन्स्टिपेशन में जो है हेल्प करती हैं, आपके डाइजेशन में हेल्प करती हैं। तो इसीलिए अगर आप बच्चे को ड्राई फ्रूट्स खाने के लिए देते हैं, उनकी डाइट में शामिल करते हैं ड्राई फ्रूट्स, तो उनको कॉन्स्टिपेशन या कब्ज़ की दिक्कत भी नहीं होगी। अगला है देखिए, बोन्स को हेल्दी बनाता है, यानी बोन्स को स्ट्रॉन्ग बनाता है। अगर आप अपने बच्चे को ड्राई फ्रूट्स खाने के लिए देते हैं तो आपने देखा होगा, आप चाहते हैं कि आपका बच्चा जो है थोड़ा उसकी बोन्स स्ट्रॉन्ग हो, ऐसा ना हो कि गिरते ही बच्चे को बहुत ज़्यादा चोट वगैरह लग जाए, ऐसा नहीं चाहते हैं। आप चाहते हैं कि बच्चे का स्ट्रक्चर अच्छा बने, स्ट्रॉन्ग बने बच्चा, तो इसके लिए भी आप बच्चे को ड्राई फ्रूट ज़रूर दीजिए। अगर आप ड्राई फ्रूट्स खाने के लिए देंगे तो बच्चे के बोन स्ट्रॉन्ग होंगे, बच्चे के बोन के ग्रोथ में भी ये काफ़ी हेल्पफुल होगा। तो ये भी एक अच्छा फ़ायदा है बच्चे को ड्राई फ्रूट्स देने का। अगला आता है देखिए मानसिक विकास यानी कि मेंटल डेवलपमेंट। अगर आप चाहते हैं कि आपका बच्चा जो है अच्छा उसका मानसिक विकास हो, बच्चा जो है इंटेलिजेंट हो, तो इसके लिए आप बच्चे को जो है ड्राई फ्रूट ज़रूर दीजिए। और स्पेशली जो अखरोट या जिनको वॉलनट्स भी कहते हैं वो आपको बच्चों की डाइट में शामिल करनी चाहिए। अगर आप बच्चे को नाश्ते में अखरोट दें, आप रात में भिगो के रख दीजिए और सुबह बच्चे को खाने के लिए दें, तो इससे भी बच्चे का जो मानसिक विकास है वो काफ़ी अच्छा होता है। तो ये भी एक अच्छा फ़ायदा है ड्राई फ्रूट्स का। एक्चुअली uh, क्या होता है कि अखरोट में ओमेगा थ्री फैटी एसिड्स होते हैं जो कि बच्चे के मानसिक विकास के लिए काफ़ी मददगार होते हैं। एक अगला फ़ायदा जो कि शायद आपको ना पता हो वो ये है कि ड्राई फ्रूट्स में एक अच्छी मात्रा में जो है प्रोबायोटिक होता है। और प्रोबायोटिक का काम क्या होता है, प्रोबायोटिक जो है हमारे इंटेस्टाइन को जो है वो हेल्दी रखते हैं, जिससे कि डाइजेशन अच्छा रहता है। तो अगर आप अपने बच्चे को ड्राई फ्रूट्स देंगे या dry fruits powder देंगे तो आपके बच्चे का डाइजेशन जो है काफ़ी अच्छा रहेगा, उसको डाइजेस्टिव प्रॉब्लम्स जो होती हैं वो नहीं होंगी। तो फ्रेंड्स, मेरी इन सब बातों से आपको इतना तो समझ आ ही गया होगा कि अपने बच्चे को ड्राई फ्रूट्स खिलाना कितना ज़रूरी है, कितना उनकी बॉडी ग्रोथ, मेंटल ग्रोथ, इन सब के लिए कितना ज़रूरी है। आइए अब जानते हैं कि किन चीज़ों का आपको ध्यान रखना चाहिए अगर अपने बच्चे को ड्राई फ्रूट्स खाने के लिए दे रहे हैं तो। सबसे पहली चीज़ देखिए, आपको अपने बच्चे को कोई भी नई चीज़ ट्राई करने से पहले, जिसमें मैंने आपको पहले भी कई बार बोला है कि आपको ये चेक कर लेना चाहिए कि कहीं बच्चे को इस चीज़ से एलर्जी तो नहीं है। इससे आप कैसे कर सकते हैं, देखिए अपने बच्चे को आप कोई भी नई चीज़ खाने के लिए दें, मान लें आप, आप बादाम ट्राई कर रहे हैं तो पहले एक ही ड्राई फ्रूट ट्राई करें, जैसे कि बादाम, काजू, अखरोट, आप धीरे धीरे एक एक दिन ट्राई करें। बादाम लेके देखिए, अगर आपको लग रहा है कि बच्चे को अच्छे से सूट हो रहा है, कोई प्रॉब्लम नहीं हुई, तो ठीक है, आप अगले दिन कुछ और ट्राई कर सकते हैं। पर एकदम से सारी चीज़ें मिक्स करके मत दीजिए, हो सकता है कि बच्चे को एलर्जी हो उस चीज़ से, बच्चे को सूट ना करे। तो इसीलिए ज़रूरी है ये जानना कि कहीं बच्चे को उस चीज़ से एलर्जी तो नहीं है। अगर बच्चे को कोई प्रॉब्लम मान लीजिए हो गई है ड्राई फ्रूट देने के बाद, जैसे वॉमिटिंग हो गई या फिर अगले दिन उसके पूरी बॉडी पे कोई दाने या रैशेज़ हो गए हैं, तो उसका मतलब उसको एलर्जी है उस चीज़ से, तो आप वो चीज़ मत दीजिए।
उसके अलावा आप दूसरी चीज़ ट्राई करें वो जिससे उसको एलर्जी नहीं हो रही है, आप उन सबको फिर बाद में मिक्स करके बच्चे को खाने के लिए दे सकते हैं या फिर अलग-अलग करके भी दे सकते हैं। तो एलर्जी का पता करना बहुत ज़रूरी है अगर हम बच्चे को ड्राई फ्रूट्स देना स्टार्ट कर रहे हैं तो। नेक्स्ट अगर हम क्वांटिटी की बात करें कि कितना खिलाना चाहिए बच्चे को ड्राई फ्रूट्स, तो देखिए फ्रेंड्स एकदम से आप बहुत ज़्यादा बच्चे को मत खिलाइए, उसके फ़ायदे कम नुकसान ज़्यादा हो सकते हैं। कैसे कि देखिए मान लीजिए आपने एक दिन ही में बच्चे को तीन तीन बादाम खिला दिए, जो कि बच्चे के लिए काफ़ी ज़्यादा हो जाता है और वो चीज़ गर्म भी है, ड्राई फ्रूट थोड़े गर्म भी होते हैं, तो क्या होगा बच्चे को लूज़ मोशन, दस्त वगैरह हो सकते हैं। तो इसीलिए शुरुआत में आप एक बादाम से शुरू कीजिए, आप उसको बच्चे को वही खिलाते रहिए। आपको लग रहा है बच्चे को अच्छे सूट हो रहा है तो आप बच्चे को दो बादाम तक खिला सकते हो एक दिन में। ऐसे ही और ड्राई फ्रूट्स भी आपको ऐसा ना हो कि आप एक दिन में काफ़ी ज़्यादा तीन तीन चार चार चम्मच बच्चे को ड्राई फ्रूट्स खिला रहे हैं, तो ऐसा आपको नहीं करना चाहिए। बच्चे के हिसाब से उसको खिलाइए और गर्मियों में थोड़ा कम आप ड्राई फ्रूट्स खिलाएँ, खिला सकते हैं डेली, कोई प्रॉब्लम नहीं है, बट आपको उसकी क्वांटिटी का ध्यान रखना है। अगली चीज़ जो कि मुझे सेफ़ मेथड लगता है बच्चों को ड्राई फ्रूट्स देने का, और आपको भी मेरे ख्याल से यही करना चाहिए कि बच्चे के लिए ड्राई फ्रूट पाउडर बनाना बेस्ट है, क्योंकि देखिए कभी-कभी बच्चों को चोकिंग वाली प्रॉब्लम हो ही सकती है। एक साल तक तो हमें बिल्कुल भी बच्चे को ड्राई फ्रूट ऐसे खाने के लिए नहीं देने चाहिए, और उसके बाद भी देखिए बच्चे छोटे होते हैं, पता नहीं चलता, वो खेलते खेलते एकदम से खा लें और उनको फिर चोकिंग की प्रॉब्लम हो जाए। तो बेस्ट है कि सारे ड्राई फ्रूट जैसे कि काजू,बादाम, अखरोट, मखाने और पिस्ता, इन सबको आप ड्राई रोस्ट करके उसको पीस के अपने पास रख लीजिए एक एयर टाइट कंटेनर में, और उसमें बच्चों के खाने वाली चीज़ें में आप डाल के दीजिए। तो एक बेस्ट तरीका है बच्चों को ड्राई फ्रूट्स देने का। और फ्रेंड्स अगर आप जानना चाहते हैं कि कैसे इसको बना सकते हैं इस ड्राई फ्रूट पाउडर को, तो उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी दे दूंगी और मैंने उसका लिंक जो है यहाँ भी दे दिया है, आप वहाँ जाकर उसको देख सकते हैं। अगर हम बात करें कि किस तरीके से बच्चों को देना चाहिए, क्योंकि देखिए बच्चे आराम से तो वो आधा चम्मच ड्राई फ्रूट पाउडर नहीं खाएंगे ऑब्वियसली, तो आप क्या कर सकते हैं, जैसे बच्चे के लिए आपने खीर बनाई है, आप उसमें थोड़ा सा मिक्स करके दे सकते हैं ड्राई फ्रूट पाउडर को, या फिर आप बच्चे के लिए ओट्स बनाते हैं तो ओट्स में डाल दीजिए, खिचड़ी बनाई है तो खिचड़ी में थोड़ा सा ऊपर डाल के दे दीजिए। तो ये कुछ तरीके होते हैं जिससे कि आप बच्चे को जो है उसे मिक्स करके दे देंगे तो बच्चा आसानी से खा भी लेता है और बच्चे को पता भी नहीं चलता। तो इससे बेहतर तो कोई चीज़ नहीं हो सकती, क्योंकि बच्चे खाने में बहुत ज़्यादा नखरे करते हैं, तो उनको ये चीज़ें हमें जो है इसी तरीके से खिलानी चाहिए। फ्रेंड्स यही था हमारा आज का वीडियो। वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिए। कोई क्वेरीज़ हैं तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में लिखकर पूछ सकते हैं, और हमारे चैनल से जुड़ने के लिए सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को, क्योंकि हमारे चैनल पर काफ़ी baby related videos, mother related videos हैं और रेसिपी वीडियोस भी हैं, तो ये आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल रहेंगी। Thank you.